नमस्कार दोस्तों, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की। जी हां, आपको बता दें कि लगातार अशोक गहलोत यहां पर अपनी कुर्सी बचाने के लिए पूरी जद्दोजहद करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन यहां पर लगातार अशोक गहलोत के खिलाफ जिस तरह से उन्हीं के पार्टी के मंत्री बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे कहीं ना कहीं अब यहां पर कुछ बड़ा उलटफेर होने की आशंका जताई जा रही है। जी हां, आपको बता दें कि जिस तरह से हाल ही में पूर्व डिप्टी सीएम SachinPilot ने यहां पर अशोक गहलोत पर पलटवार करते हुए कहा कि लगातार जिस तरह से अशोक गहलोत उनके खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, उन पर सरकार गिराने तक का आरोप लगा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अब जो SachinPilot और अशोक गहलोत के बीच मुख्यमंत्री पद को लेकर जंग छिड़ी हुई थी, अब इस पर अशोक गहलोत की बौखलाहट साफ देखने को मिल रही है। जिस तरह से उन्होंने हाल ही में अपने एक बयान में देश के सभी कोर्ट के जजों को लेकर जो एक विवादित टिप्पणी कर दी, जिसके बाद राजस्थान की राजनीति एक बार फिर से गर्मा गई है। जी हां, आपको बता दें कि अशोक गहलोत ने अपने बयान में कहा कि देश के जितने भी कोर्ट हैं उसमें जज यहां पर फैसला फेस वैल्यू को देखकर सुनाते हैं। इसी के साथ फेस वैल्यू को देखकर ही वकीलों को नियुक्त किया जाता है। तो कहीं ना कहीं यहां पर अब अशोक गहलोत के इस बयान पर उन्हीं के मंत्री, उन्हीं के गुट के मंत्री WazibAli का गुस्सा फूट पड़ा है। जी हां, आपको बता दें कि WazibAli ने यहां पर सीधे तौर पर, सीधे लफ्जों में तो कुछ नहीं कहा, लेकिन यहां पर वो यही कह रहे हैं कि राजस्थान में जिस तरह से एक के बाद एक बड़ी पोल खुल रही है मुख्यमंत्री को लेकर, तो कहीं ना कहीं अब यहां पर कांग्रेस पार्टी के बुरे दिन शुरू होते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि जिस तरह से आज नेशनल हेराल्ड केस को लेकर कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी की ईडी के दफ्तर में पेशी है, जिसके बाद अब एक बार फिर से कांग्रेस का उग्र रूप दिल्ली में देखने को मिल सकता है, जिसे देखते हुए अब यहां पर दिल्ली पुलिस ने सख्ती बरतते हुए कई जगहों को, कई रास्तों को बंद करने का कड़ा फैसला सुना दिया है। जी हां, आपको बता दें जिस तरह से राहुल गांधी से पूछताछ के दौरान सड़कों पर जो नजारा देखने को मिला, जिस तरह से सत्याग्रह के नाम पर जो तस्वीरें सामने आई, कहीं ना कहीं अब यहां पर पहले से ही पुख्ता इंतजाम दिल्ली सरकार कर चुकी है। अब इसी बीच अशोक गहलोत को लेकर भी ये खबरें हैं कि जिस तरह से सत्याग्रह के दौरान सबसे पहली गिरफ्तारी राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की हुई, और आखिरकार आज फिर से दिल्ली में ऐसा कुछ होगा या नहीं, सवाल यही है। जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।